नमस्कार, आप देख रहे हैं AT news. मैं यशमी, एक नजर हेडलाइंस की ओर। हनीमून पर पति को बेहोश कर दुल्हन हुई फरार। स्पेलर मशीन में फंसकर मजदूर की हुई दर्दनाक मौत। दहेज का कहर, महिला अस्पताल में भर्ती। गड्ढे दे रहे मौत की दावत, 4 दिन में पलटी 3 गाड़ियां। नकाबपोश बदमाशों ने बंद मकान में चटकाए ताले, लाखों के गहने चोरी। अब बुलेटिन विस्तार से। सात फेरे लेकर जन्मों जन्मों का साथ निभाने वाली दुल्हन हनीमून पर पति को बेहोश कर फरार हो गई। पति को जब होश आया तो उसने अपनी पत्नी की तलाश शुरू की तो सीसीटीवी में कैद पत्नी रफू चक्कर होती नजर आई। बता दें, Aligarh civil line gurdwara road रहने वाले युवक सत्यम की शादी कुछ समय पहले आगरा कैंट की रहने वाली पाशी से हुई थी। पति सत्यम का कहना है कि 8 दिसंबर को वह और उसकी पत्नी हनीमून मनाने के लिए उत्तराखंड गए थे। 9 तारीख को जब वह घूमकर ऋषिकेश पहुंचे तो बस स्टैंड के नजदीक पारस प्लाजा होटल में एक कमरे में ठहरे। पति का आरोप है कि वहां पहुंचकर उसकी पत्नी ने उसे चाय में नशा देकर बेहोश कर दिया। जब पति को रात 2 बजे होश आया तो पत्नी को कमरे में ना पाकर उसने होटल वालों से जानकारी ली। उन्होंने बताया कि शाम 7 बजे ही उसकी पत्नी सामान लेकर चली गई थी। ये सुनकर पति के होश उड़ गए। कमरे में आकर जब सामान चेक किया तो उसके जेवर, पैसे सब गायब थे। उसने होटल के सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से देखा तो पत्नी होटल से निकलने के बाद बस स्टैंड में सवार होकर दिल्ली के लिए रफू चक्कर हो गई। पत्नी के यूं फरार होने की सूचना उसने अपने परिवार को दी। बताया गया है कि उसकी पत्नी पहले से ही शादीशुदा थी। वहीं सत्यम ने सभी थानों में अपनी भागी हुई पत्नी की शिकायत दर्ज करा दी है। जब इसकी जानकारी उसकी पत्नी को हुई तो उल्टा उसने भी मारपीट और दहेज उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए नोटिस सत्यम को भेज दिया। अभी तक पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई न होता देख हताश परिवार ने कोर्ट की शरण ली है और मदद की गुहार लगाई है।
क्या कहना चाहेंगे, आपके बेटे की जो शादी हुई है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
हमारा कहने का मतलब ये है कि जब उस लड़की को कहीं और शादी करनी थी या किसी के साथ रहना था तो वो पहले भी कह सकती थी, घर से दबाव डाल सकती थी, नहीं डाला हमसे कह देती, हम उसमें उसकी हेल्प करते। उससे इस प्रकार से ये शादी नहीं करनी चाहिए थी।
अब वो आपका इतना पैसा ले गई।
अब जो ले गई है वो तो ले गई है, उसमें नफा नुकसान तो ज़िंदगी में चलते ही रहते हैं, अब मरा तो जाएगा नहीं।
अच्छा, जो कोर्ट केस किया है उन्होंने, क्या सही किया है वो?
हाँ हाँ, सही किया है, अब कानून तो मिलना चाहिए जब हमें।
नहीं, आपने किया है, उन्होंने जो दहेज का केस किया है।
वो तो गलत है, बिल्कुल सरासर गलत है, उसमें तो कोई भी कहीं कोई सत्यता है ही नहीं।
कितने दिन रही वो आपके यहाँ?
मेरे यहाँ 28 तारीख से और 8 तारीख को गई है यहाँ से, एक दिन जिसमें उसके अपने मैके रही है वो 5 तारीख को।
तो क्या गुहार लगाना चाहेंगे आप प्रशासन से, कोर्ट से, क्या कहना चाहेंगे भाई जी?
बाहर तो लगाएंगे ही लगाएंगे, बिल्कुल इंसाफ चाहिए।
ये बताइए क्या घटना घटी है आपके साथ में, आपकी शादी कब हुई, किससे हुई, कहाँ से हुई, ये सारी पूरी बात बताइए।
28 नवंबर 2022 में शादी हुई थी और जब हम मतलब हनीमून पर गए थे 8 मतलब दिसंबर में, तो इन्होंने यहाँ से ही मुझे बेहोश ले जाया गया। मुझे नशे में मतलब चाय में कुछ मिला के देती रहीं। और पहले हम देहरादून पहुँचे, देहरादून पहुँचने के बाद हम मसूरी पहुँचे, वहाँ पे भी इन्होंने बेहोश रखा पूरे रास्ते भर। उसके बाद हम ऋषिकेश पहुँचे शाम को 6 बजे, 6:30 बजे इन्होंने मुझे करीब खाना खिलाया और खाना खिलाने के बाद चाय पिलाई और जैसे ही चाय पी मैंने तुरंत मैं बेहोश हो गया। और 6:40 पे ये होटल से सभी सामान अपना लेकर चली गई और मेरे पास जितने भी पैसे थे वो सब लेकर चली गई।
लगभग कितना आपका जेवर और कितना पैसा था कैश जो लेके गई हैं?
कैश लगभग वही 30,000 रुपये के आसपास था और गोल्ड था जो इनका मिला था शादी में वो सभी गोल्ड था। और
लगभग कितना टोटल कितना होगा?
लगभग 3 से 4 लाख रुपीस का गोल्ड था। और इसके अलावा जो कपड़े थे सभी कपड़े मतलब जो लेकर चले गए।
अच्छा, ये बताइए कि स्थिति क्या हुई ऐसी क्या आपकी अभी इतनी जल्दी लेटेस्ट शादी हुई थी और ये छोड़ के गई हैं, क्या उनकी दोबारा शादी हो चुकी थी पहले, क्या हुआ?
2019 में और मतलब उनका पहले से ही किसी के साथ मतलब लव मैरिज हो रखी।
अलीगढ़ थाना विजयगढ़ के नगला बरी मंदिर गांव में स्पेलर मशीन में फंसकर मजदूर की दर्दनाक मौत होने से गांव में कोहराम मच गया। मौत इतनी दर्दनाक थी कि देखने वालों के होश उड़ गए। बता दें, स्पेलर मशीन के सरसों का तेल काम करने वाला ये मजदूर उस समय भी तेल निकाल रहा था, जिस दौरान मशीन में खली फंस गई। जब हाथ से खली निकालने लगा तो हाथ में पहने स्टील के कड़े की वजह से उसका हाथ फंस गया और मशीन की चाल के साथ 32 वर्षीय बॉबी मजदूर अंदर घुसता चला गया और धीरे धीरे शरीर का आधे से ज्यादा हिस्सा स्पेलर मशीन के अंदर घुस गया, जिसके कारण वह खुद को बचा न सका और स्पेलर मशीन के अंदर घुसने से उसकी दर्दनाक मौत हो गई और वह मशीन का शिकार हो गया। मृतक बॉबी को घंटों की मशक्कत के बाद बोल्ट खोलकर और उसके कपड़े फाड़कर उसे निकाला गया। तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। आनन फानन में पूरे गांव में कोहराम समझ गया। जब परिवार वहां पहुंचा तो ये दर्दनाक मौत देखकर उनके पैरों तले जमीन खिसक गई। अलीगढ़ के थाना छर्रा के किला में एक बेटी के दहेज उत्पीड़न का मामला सामने आया है। लड़की का आरोप है कि 25,000 की मांग कर रहे ससुराल के लोगों ने उसके साथ मारपीट की है।
लड़की ने कहा कि इससे पहले भी उसके साथ कई बार मारपीट हो चुकी है। वहीं गुस्साए लड़की ने पुलिस में शिकायत करने को कहा तो उसके ससुराल के लोगों ने उसे कमरे में बंद करके जमकर पीटा। इस दौरान उसके बेटे के हाथ में भी चोट आ गई है। मारपीट की शिकायत उसने अपने मायके वालों से की तो उसके मायके वाले उसके ससुराल के लोगों से आकर बातचीत करने लगे।
क्या नाम है आपका?
शुमाइला,
कहाँ रहती हो?
अलीगढ़ की रहने वाली हूँ मैं।
शादी कहाँ पे हुई है आपकी?
किले में, छर्रे में, थाना छर्रे का ही लगता है सर।
थाना? क्या मामला हुआ आज आपके भाई के साथ और आपके ये बेटा है बेटी है इसका भी है क्या मामला हुआ?
बेटी है कि मेरी, कुछ कुछ नहीं हुआ। ये हुआ, मैंने ऐसे चीज़ के नहीं पैसे दिए है नहीं, अब पैसे मांग रहे थे ये कि चीज़ के नहीं मैंने ऐसे पैसे दे दिए, वहाँ से आए फिर गाली बकते हुए मेरे देवर छोटे वाले, देवर छोटे वाले, हाँ साहिल, साहिल आया, साहिल आया मांगो, और वहाँ से पैसों के गाली बकते हुए आया बिल्कुल, वहाँ से मार पीट करते हुए आया, दोनों देवर मार पीट।
कौन आए थे गाली बकते हुए? अच्छा, फिर
उधर से मेरी देवरानी आ गई, दोनों दोनों आ गई मेरी देवरानी। बाहर से दोनों रुपये पैदा कर रहे, अगर पैसा ना लग गए तो तुम्हें जान से मार देंगे हम तो ये नीच पर कमरे के अंदर। तो मैं एप्लीकेशन लिखवाने आ रही तो मैं अंदर बंद कर दिए कमरे में, तीनों चारों ने, सास तलक ने मुझे बंद कर दिए, मुझे मेरी दोनों देवरानियों ने, दोनों देवर ने, मेरी सास तलक ने बंद कर दिए मेरी मई की वही।
कोई पैसे वैसे की मांग करते थे?
हाँ पैसे पैसे मांग करते हैं। जिस घर में मैं रहती हूँ उस घर में लाइट नहीं है, मैं कहता हम लाइट लगवाएंगे इस घर में, पैसे लेकर आए यहाँ से अपने घर से, 25,000 रुपये की मांग करते हैं।
25,000 रुपये की मांग करते हैं।
मैंने अपने घर वालों को फ़ोन करा तो मेरे घर वाले जब आए, मेरे घर वाले
हम घर वाले बात करने के लिए तो बातचीत
फिर क्या हुआ घर वाले जब आए?
बात करने आए थे, बातचीत करने आए थे मेरे घर वाले। क्या तो इन्होंने अपने घर वालों को बुला ले बातचीत करने के लिए, मैंने बुला लिया तो सबको सब मार के मारने फैलने पड़े, सब जितने भी किले के लौंडे हैं सब मेरे भैया भी मारने फैल पड़े हैं, सब मारा मेरे भैया को बहुत बेहोश कर दिया, पता ना कहाँ लात मारी है देवर ने, मेरे छोटे वाले देवर ने ऐसा फैला बहुत टांग लात मारी है मेरे छोटे वाले देवर ने, कुछ पूछो मत ही। मैं कि वही मेरा विरोध न करा, तो ड्रामा कर रहा, ड्रामा का ड्रामा का ड्रामा करता तो यहाँ पे यहाँ पड़ा हुआ था मेरा भैया, मेरे भैया ने मारा।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शब्बू है,
ये कहाँ आई हो आप और क्या मामला है?
मैं छर्रे में आई हूँ अपनी बहन की ससुराल।
अच्छा, क्या मामला हुआ?
मामला ये है, मेरी बहन के ससुराल वाले 25,000 रुपये की मांग जांच करते हैं, जब पैसे नहीं देने पे उसको मारपीट करते हैं। आज मेरी बहन ने मुझे बताया तो हम इसलिए बात करने की नहीं आई, हमसे बात तो नहीं करी उन्होंने, छोड़ते हुए मारपीट करने लगी।
किन लोगों के साथ मारपीट करी?
हम लोगों के साथ करिए, शब्बों के साथ करिए, मेरी बहन के साथ, मेरे भाई के साथ मारपीट करिए उन लोगों ने। और क्या कहते हैं, उल्टी सीधी जगह हाथ मारा, हमारी इज्जत पे हमला कराया उन लोगों ने।
अच्छा, थाने वगैरह में कोई शिकायत की है आपने?
हाँ, हम थाने में एप्लीकेशन देकर आए हैं अभी,
कौन सा थाना लगता है?
छर्रा थाना लगता है।
uttarpradesh सरकार के गड्ढा मुक्त सड़कों की पोल उस वक्त खुल गई जब अलीगढ़ पलवल हाईवे पर हो रहे गड्ढे के चलते दिल्ली जा रही धान के बोरों से भरी कैंटर बीचों बीच अनियंत्रित होकर सड़क पर पलट गई, जबकि इस हादसे में चालक परिचालक बाल बाल बच गया। हाईवे पर धान से भरा कैंटर पलटते ही सड़क पर फर्राटा भर रहे वाहनों की रफ्तार जैसे धीमी हो गई। ये देख स्थानीय लोग दौड़कर मौके पर पहुंचे और लोगों के द्वारा पलटी पड़ी कैंटर गाड़ी के अंदर फंसे दोनों चालक परिचालक को बाहर निकाला और पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने हाईवे पर पलटी धान से भरी कैंटर गाड़ी को सड़क से किनारे किया। स्थानीय लोगों ने बताया कि हाईवे पर गड्ढों के चलते आए दिन ऐसे हादसे होते रहते हैं और ये हादसे भी पीडब्ल्यूडी विभाग की लापरवाही का एक नमूना है।
क्या नाम है तुम्हारा?
शाहिद,
कहाँ के रहने वाले हो?
अलीगढ़।
अच्छा, क्या मामला हुआ है?
ये पलवल अलीगढ़ से पलवल रोड पे गड्ढे हो रहे हैं। गड्ढे होने के कारण गाड़ी पलट गई है।
हम्म।
3 गाड़ी पलट गई 4 दिन में।
अच्छा अच्छा अच्छा।
और ये इतने गड्ढे हैं, रोड पीडब्ल्यूडी विभाग कोई इस पर तवज्जो नहीं दे रहा, बिल्कुल ध्यान नहीं चाहते प्रशासन।
अच्छा अच्छा अच्छा, आप लोग कौन है?
है हम लोग राहगीर हैं मानपुर के।
आप। अच्छा अच्छा अच्छा। और ये गाड़ी कहाँ की पलटी है ये?
ये गाड़ी अलीगढ़ की है, धान लेके जा रही थी नरेला दिल्ली जी।
क्या लेके जा रही थी गाड़ी? दिल्ली के लिए। तो गड्ढे में होने के कारण?
गड्ढे होने के कारण गाड़ी पलट गई और ये काफ़ी नुकसान हो गया।
अच्छा।
और यहाँ आए दिन ये हादसा होता रहता है।
किसी के चोट तो नहीं आई है?
चोट किसी के नहीं आई है, लेकिन गाड़ी में नुकसान
गाड़ी नुकसान।
लगभग कितने का नुकसान हो गया है गाड़ी में?
है। 50,000 रुपये का नुकसान गाड़ी में।
क्या नाम है तुम्हारा?
रशीद खान,
कहाँ के रहने वाले हो?
बिलखना।
अच्छा अच्छा, क्या मामला हुआ है?
ये रोड पे गड्ढा है, गड्ढे की वजह से गाड़ी पलटी हमारी।
अच्छा, कौन सा रोड है ये?
ये आपका अलीगढ़ से टप्पल रोड,
अच्छा, आप क्या ले जा रहे थे गाड़ी में भर करके?
धान,
कहाँ से भर के लाए थे?
अलीगढ़ मंडी से
और कहाँ ले जा रहे थे?
दिल्ली।
अच्छा अच्छा, किस जगह ये पलटी है गाड़ी तुम्हारी?
ये आपकी खैर से 2 किलोमीटर आगे पड़ती है।
अलीगढ़ के खैर इलाके में चोरों का बोर इस कदर हावी है कि आए दिन चोर अपनी चोरी को अंजाम दे रहे हैं। चोरी की घटनाओं को लेकर कोहरे के चलते पुलिस प्रशासन भी अलर्ट है। बावजूद इसके शातिर चोर अपनी चोरी को अंजाम दे देते हैं। वहीं एक और चोरी को अंजाम देते हुए शातिर नकाबपोश चोरों के द्वारा एक उद्योगपति के 2 दिन से बंद मकान में दरवाजे का ताला चटकाते हुए घर में घुस गए और लाखों के भूषण और नकदी चुराकर शातिर चोर फरार हो गए। लेकिन इस घटना को घर के बाहर लगे कैमरे की वजह से सीसीटीवी कैमरे में कैद कर लिया है। वहीं पुलिस को सूचना कर मौके पर पहुंची पुलिस ने जानकारी करते हुए घटनास्थल पर लगे सीसीटीवी कैमरे के मदद से चोरों की तलाश शुरू कर दी है। हमारी वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।